कोवीट संक्रमीत मुरुतक को जब अंतिम संस्कार के लिए ले जाया गया तब पुरुष के शव की जगह महिला का शव देखकर परिजन सक्ते में आ गए महानगरपाली का करमचारी और आरोगय भग द्वारा शव के अदला बदली का मामला सामने आया है जिसे प्रशासन की लापर्वाही भी कही जा रही है साथ ही जब कोवीट संक्रमीत मरिच का शव मिला तब वोग खुन से लतपत था इससे प्रशासनisions HOL के अनुसार किसी भी कोवीट संक्रमीत मरिच का शव परिजनों को नहीं दिया जाता महानगर पाले का करमचारी अस्पताल से श्मशान गाट तक सारी जिम्मेदारी पूरी करते हैं ऐसे में जब शंकर सेठे जो की कोविद संक्रमित थे शैनिवार को उनकी वाना डोंगरी के लता मंगेशकर अस्पताल में मौत हो गई जब अस्पदाल ने महानगर पाली का कर्मचारियों को शंकर सेटे का शव सोपा उसके बाद कर्मचारों ने शव गंगावाई घाट पहुंचा जहाँ उनके परिजन मौजुद थे शंकर सेटे के बेटे ने इचा ज़ता है कि उसे अपनी पिता को आखरी बार देखना है तब शोव को खोला गया और नजारा देखकर सब दंग रहे गए शंकर सेटे के जगह किसी अन्यमयला का शव वहाँ पर था हमारे जीजा जी शंकर सेटे जो पंजाब नेशनल बैंक से सेवा ने उरुता है वो कोविट से पिछले 10-12 दिन से लता मंगेशकर हॉस्पिटल वानाडूरी में कोविट के इलाज के लिए उनको वर्ती किये थे 10-12 दिन इलाज हुआ कल रात में लता मंगेशकर हॉस्पिटल से डॉक्टर लोग उनके लड़के को मयूर सेटे को बताते है कि आपके फादर शंकर सेटे ये एक्सपार हो गए हम लोग वहाँ पर पहुँचे साथे साथ उनके पतनी भी वहाँ पर एड्मिट थे तुल्सा भाई सेटे शंकर सेटे ये आईसे में थे इनका कल निदन होने के बाद हम लोग आज सुपेर बड़ी के लिए गए मानगर पालिका के टिम ने उनको बड़ी सुपरोथ किया लटा मंगिसकर हॉस्पिटल ने मानगर पालिका इसको बड़ी हैंड वोर किया और वो बड़ी में शंकर सेटे करके लिखा हुआ था और शंकर सेटे के जगा हुआ ये कि वो बड़ी जब हम गंगबाई घाट पर अन्तिसंसकार के लिए लाए तो वहाँ पर उनकी बेटी वो उनकी इच्छा थी कि पापा का मुझे चेहरा देखना है जब उन्होंने चेहरा देखने के लिए हमने कार्पोरेशन के कोविड के करमचारियों के मादम से वो केट को खोला तो उसमें पता चला कि शंकर सेटे मुरितक का बड़ी उसमें नहीं है बलकि उसकी जगा किसी महिला की बड़ी थी हमारी आख खुल गए हम जैसे मानाकरपालिका को फोन किये उन्होंने कहा कि तुम लतामंगेशकर हास्पिटल में फोन लगाओ लतामंगेशकर वाले वो बोलते हैं कि हमने तुमको बड़ी दिया अब तुम देखो परंतु वो कोई मदद करने के लिए तयार नहीं दे उसके बाद में हमने कोविड-19 के कंट्रल रूम में फोन लगाए पता नहीं फिर लतामंगेशकर को क्या हुआ उनके माद्यम से हमको मालूम पड़ा कि तुमारी बोड़ी शंकर सेटे का बोड़ी ये मोक्षेदाम पर रहाए करके फिर मोक्षेदाम वालोंने एंबुलेंस के माद्यम से बोड़ी को यहाँ पर बेजे और फिर वो बोड़ी महिला की बोड़ी के जगा शंकर सेटे का बॉली बेज़ा और शंकर सेटे का बॉली में महिला का नाम का स्टिकर लगा हुआ था ये है दवा खाने के आरोग्य विबाग की लापरवाई जिसके कारण जनता को भुगतना पड़ रहा है आम जनता हर इंसान इससे परिशान है कोई भी दवा खाना जाने के ये डरता है और दवा खाने में जाने के बाद घंटों तक के वा पर खड़े रहना पड़ता है फिर भी दवा खाने में नंबर नहीं लगता है और नंबर लग गाए तो उसके बाद में घर का अदमी पैदल जाता है और दवा खाने से सीधा घर ना पहुशते हुए सुदर पत्रकार भायोस में नम्र निवेदन करता हो कि यहां जांजागरूती करो और प्रशाशन को उजागर करो और हमारे साथी साथ संकर सेटे का जो बड़ी यहां पर आया कोविड का पेशन्ट का डाक्टर बोलते हैं कि इसका कोई पीम नहीं करते हैं परन्तु हमारी बोड़ी का पेट का पूरा सर्जरी कटा हुआ है और पेशन्ट यह जो बोड़ी है पूरी ब्लेडिंग से बड़ी हुई है शंकर सेटे मृतक मृतक संकर सेटे का चेरा पूरा द परिजन को शव मिला तो उनके शरीर पर कई तरह के घाव थे नियम के अनुसार कोर्णा से मरिय विक्ति का पोस्ट माटम नहीं किया जाता लेकिन शंकर से ठेके शरीर पर कई तरह के घाव थे और पुरा शव खुन से लथवत था कार्य करता हूँ यहाँ पर गंगा भाई घाट पर प्रकरन ऐसा आ गया है कि जेंट के जगों में लेडिस की बाड़ी दी हुई है और जब यहाँ पर बाड़ी आ गई तो जेंट की जो लईकी है उसने जाइर किया कि मेरे पीटा जी की बाड़ी देखना है जब चेहरा खोलक तो फिर बड़ी लाए जेन्स की और लेडिस की लेके गए जब जेन्स की भी बाड़ी लाए तो पूरा लखफत पड़ी हुई है अब वह बाड़ी आप जेख सकते हैं अंदर भी है महानगर पाले का द्वारा हो रही लापरवाईयों की लिस्ट अब लम भी हो चुकी है कभी मरीज की अदला बद्रे तो कभी कोरोना मरीज नहीं होने पर भी कोरोना का इलाज कराने जैसे लापरवाई आरों की विभाग द्वारा हो रही है जिस और प्रशासन के वरिष्ट और जिम्मेदार अधिकारियों का ध्यान देना ज़रूरी है कैमेरा प्रसंद राजकुवार मोड के साथ दीपिका धानेशवर के रिपोर्ट इन बिसन न्यूस के लिए